हेलो फ्रेंग्स बेलकम बैक टू मैं चैनल और आज हम एक और प्रोड़ेट का रिव्यू करने वाले हैं और आज हम जिस प्रोड़ेट का रिव्यू करने वाले हैं वह है एवर यूद का गोल्डन पील ओफ मास्क इसके बारे मैंने बहुत सुना है यूटूब पे इतनी वीडियो देखी मैंने आप सोच भी नहीं सकते कितनी वीडियो देखी मैंने पील ओफ का रिव्यू और अब मैंने जब इसे यूज किया है तो मुझे पता चला कि गोल् सब्सक्राइब करना न भूले प्लीज गाइस सब्सक्राइब करिए आपके सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है और वीडियो बनाने के लिए ठीक है तो स्टार्ट बिट टुड़ेज वीडियो और हम बात कर रहे है एवर यूद गोल्डन पील स्किन देखते हैं चलो इससे मिलती है या नहीं मिलती है ठीक है नेचरल ग्लोइंग स्किन ठीक है देखो मैंने इसका इस्तमाल किया इतना सा रिव्यू देखने के बाद मैं तो बस इसे चक्कर में पड़गी कि नहीं मुझे तो पीलोफ लेना है कुछ भी हो जाए मैं यह बताती हूं देखिए वैसे यह प्रोड़क्ट और अच्छा है ऐसे मेरे पैसे गए नहीं मैं वैसी बोलाई थी बढ़ हां यह है कि एक तरीकी से इतना एफेक्ट नहीं है में को ना ब्लैक हैट की बहुत जारा प्रॉब्लम थी बोलते हैं कि पीलोफ मांस जो होता है व और जब दीरे दीरे यह सूख जाता है फिर आप इसको रिमूब करते हैं तो कूलिंग एफेट के साथ पेन भी बहुत सारा आता है चलो छोड़ो फोपर तो पीलोफ है खींचोगे तो पेन तो होता ही है ठीक है अब पेन भी आता है पर पेन के साथ अगर आप अपनी बाद चाहती हूँ कि इसने ब्लैक है रिमूब करने में ज्यादा हेल्प नहीं करी जब आप इसको लगाते हो 20 मिनिट तक अप्लाइ करते हो सूपता है फिर आप रिमूब करते हो रिमूब करने के बाद मेरे स्किन पे तो इसकां एफेक्ट सिर्फ इतना था कि मेरे स्किन बहुत refresh feel कर रही थी glow धाय मेरे skin पर black head पर इतना effect नहीं आया था जितना मैंने इसका review देखा था कि black head को remove करने में बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है पर black head को remove करने में इसका काम इतना अच्छा नहीं था मैंने इसको एक नहीं दो नहीं तीन बार यूज किया week में दो बार यूज किया फिर भी मेरे black head इतने ज्यादा नहीं गए क्योंकि mask को जो peel करते हो तो उस पर दिखना चाहिए कि हां black head गई है क्योंकि मेरे skin पर तो इतने सारे black head हैं तो मुझे पता पड़ता अगर मेरे black head जाते तो इससे obviously पता पड़ जाता पर मैं को जब मैंने वह उसको peel off किया तो मुझे इतने जारा black head इस पर remove होते हुए नहीं देखे थोड़े dust particle देखे जो में भी मेरे pores के अंदर थे जो इसके वजए से बहा निकल गए पड़ इसका effect मेरा black heads पर इतना नहीं था तो इसका एक conclusion यह है कि जिसके face पे black head कम है वो इसको use कर सकता है थोड़े बहुत black head ही remove करता है जिसके चेरे पे बहुत जादा ही black head है nose area पे और chin area पे जिसको black head के लिए ही peel off चाहिए तो मेरी सलाम माने तो इस peel off को थोड़ा सा avoid करें क्यों क्योंकि इस peel off mask black head में मुझे नहीं इ reaction अलग होता है result अलग होते हैं तो आप एक बार इसको try कर सकते हैं try करने में कोई हर्ज नहीं है मैंने भी कर लिया एक बार पैसे डालने में क्या जाता है ठीक है देखो अगर हम बात करें तो इसकी self life three years की है यहां लिखा हुआ है 2017 में बना था 2020 में मरने वाला है ठीक है और अगर अब हम देखें इसकी price की बाद तो यह price लिखी हुए है 75 रूपीज और यह है 50 ग्राम का भाई 75 रूपीज में 50 ग्राम ठीक ठीक रीजनेवल रेट है कि मतलब 75 में 75 नहीं सही 50 ग्राम मतलब से थोड़ा सकम कोई बाद में थोड़ा सकम तो चल जाता है ठीक है और हम अज़ता है यह उसकी बात करें यह इसकी की स्मेल इसकी स्मेल आतीया संतरेखा रही है पर zh रखें कि फ sign में थोड़ा सी मुंटी लेर लगाया जादा पट्ली लेर लाएंगे तो आपको बहुत जादा दर्द होगा जितनी पतली उतना दर्थ हो सके थोड़ी सी मूटी लेयर लगाएं जिससे आपका पेन थोड़ा सा रेडियूस हो जाए और जो पेन जहेल नहीं सकता फेस का वो प्लीज इसको अवोइट करें और ओईली स्केन ड्राइ कॉम्बिनेशन हर स्किन वाले इसको यूज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू मी एक बार यूज करने में कोई हर्ज नहीं है क्योंकि स्केन अलग-अलग होती है सबकी सबकी उपर एफेक्ट अलग होता है तो हो सकता है में भी आप एफेक्ट करें पर मैंने इसको ब्लैक हैट के लिए लिए आथा पर मुझ पर इतना असर नहीं हु धाइंक्यू फर वाचिंग मैं वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना शियर करना और मेरे सेनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बाई